अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाने जा रहे हैं mango kulfi, जो कि खाने में बहुत ही जायके की होती है। तो चलिए देखते हैं mango kulfi किस तरह से बनती है। Mango kulfi बनाने के लिए मैंने 1 लीटर दूध लिया है। इसको मैंने फुल फ्लेम पे पकने के लिए रख दिया है और ये जब बॉयल हो जाएगा तो इसको हम तेज़ आंच पे और मीडियम आंच पे पकाते रहेंगे। और हम इतना पकाएंगे कि दूध जो है हाफ क्वांटिटी में हो जाए। आप देख लीजिए ये हाफ हो गया है। तो अब हम इसमें 3 टेबल स्पून sugar ऐड करेंगे। आप मीठा अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा, कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। और हम शक्कर डालने के बाद थोड़ी देर तक पकाएंगे। और अब देखिए बिल्कुल दूध तैयार हो गया है, रबड़ी जैसा हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे रूम टेम्परेचर पे। Mango kulfi के लिए ये आम लिया है मैंने, ये आधा किलो के करीब आम है, काफ़ी बड़े साइज़ का आम है। इसे हम पील कर लेंगे और हम इसकी प्यूरी बना लेंगे। दूध बिल्कुल ठंडा हो चुका है, यानी रबड़ी हमारी ठंडी हो गई है बिल्कुल। अब हम इसे अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। इसमें ये जो हमने पल्प बनाया है हम ये इसमें ऐड करते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ये 3 स्पून मैंने पल्प ऐड कर लिया है। अब हम अच्छे से मिला लेते हैं। अगर हमें और ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा सा और ऐड करेंगे हम। हम इसमें 3 स्पून आम का पल्प और ऐड करेंगे। टोटल हमने 6 स्पून पल्प यूज़ किया है। हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे हम किसी कप में सेट कर लेंगे। आप किसी भी तरह के, मैंने कुल्हड़ कप लिया है, आप किसी तरह के भी कप ले सकते हैं। इसमें आप इसको फिल कर दीजिए और फिल करने के बाद आप इसे स्लिंग फिल्म से ढक दीजिए। ऐसा करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ ऊपर जो है आइस जम जाएगा, वो kulfi नहीं होगी, वो बिल्कुल बर्फ़ जैसा हो जाएगा। तो इसलिए आप स्लिंग फिल्म यूज़ करें या फिर आप फॉयल पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों सेम वर्क करेगा। इसे हमने थोड़ा सा गार्निश कर लिया है। मैंने कुछ काजू, बादाम और पिस्ता बारीक काट के इसके ऊपर डाल दिया है। आप अपनी पसंदीदा कोई भी dry fruit यूज़ कर सकते हैं।
तो हमने इसे बिल्कुल रैप कर दिया है अच्छे से, आप देख लीजिए। अब हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे छः से आठ घंटे तक। उसके बाद हम फिर आपको दिखाते हैं कि हमारी kulfi कैसे जमी है। अब आप देख सकते हैं हमारी kulfi बिल्कुल बनके तैयार हो गई है। कितना अच्छा सा इसका टेक्सचर आया है, बहुत ही जायके की दिख रही है। आप इसे बच्चों के लिए ज़रूर बनाएं। आम का सीज़न है, उन्हें बाहर की ice cream ना देके घर की ice cream. हम इसे चेक करके देखते हैं, बहुत ही अच्छे से जम गई है, जिस तरह की हमें kulfi चाहिए। तो इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।